आज हम गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम एथिल एल्कोहल का औद्योगिक निर्माण किण्वन के द्वारा पढ़ेंगे। इससे पहले कि हम किण्वन की प्रक्रिया के द्वारा एथिल एल्कोहल का औद्योगिक निर्माण कैसे करते हैं जानें, सबसे पहले किण्वन क्या चीज़ होता है जानते हैं। किण्वन जटिल कार्बनिक पदार्थों का एंजाइम की उपस्थिति में धीमी गति से सरल कार्बनिक पदार्थों में टूटना या अपघटित होना किण्वन कहलाता है। और ये अभिक्रिया एंजाइम की उपस्थिति में होती है। प्रायः किण्वक के रूप में ईस्ट को मिलाया जाता है। ईस्ट में विभिन्न प्रकार के एंजाइम होते हैं जैसे इन्वर्टेस, जाइमेस, माल्टेस इत्यादि। तो हम किण्वन के द्वारा जो ग्लूकोज है, जिसका सूत्र आप सभी जानते हैं C6H12O6, ये है ग्लूकोज। और इस ग्लूकोज का हम अपघटन करेंगे एंजाइम की उपस्थिति में। एंजाइम प्राप्त करने के लिए हम ईस्ट मिलाएंगे और अपघटन की क्रिया होगी, एथिल एल्कोहल हमें प्राप्त होगा और कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलेगी। किण्वन का अर्थ ही होता है टू बॉयल, अर्थात उबलता हुआ प्रतीत होना। तो जब किण्वन की प्रक्रिया होती है तो पूरा जो विलयन है वो उबलता हुआ प्रतीत होता है और बहुत तेजी से कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है, झाग भी उत्पन्न होता है और इस क्रिया में हमको एथिल एल्कोहल प्राप्त होता है। आंशिक अपघटन की क्रिया है ये। और हम जब औद्योगिक उत्पादन करते हैं तो हम ये देखते हैं कि सीरे से एथिल एल्कोहल प्राप्त करते हैं। एथिल एल्कोहल प्राप्त करना, जब हम सीरे से एथिल एल्कोहल प्राप्त करेंगे तो ये बहुत ही प्राचीन विधि है और देश के अधिकांश हिस्सों में सीरे से ही एथिल एल्कोहल प्राप्त किया जाता है। तो सबसे पहले जाने की जो गन्ने का रस होता है, इससे जब शक्कर बनाया जाता है तो शक्कर क्रिस्टल के रूप में अलग हो जाता है और बचा हुआ जो पदार्थ होता है गाढ़ा चाशनी जैसा पीले रंग का द्रव, जिसको हम सीरा कहते हैं, और उस सीरे से हम एथिल एल्कोहल प्राप्त करते हैं।
तो सीरे से जब हम एथिल अल्कोहल प्राप्त करेंगे तो इसके लिए एक विशेष प्रकार की भट्टी प्रयुक्त की जाती है। तो उस भट्टी का चित्र हम देखते हैं। एक भट्टी हम देखते हैं, इसमें इस तरह से एक भट्टी रहती है और यहाँ किण्वन की प्रक्रिया होती है। और ताप लेते हैं 25 से 30 डिग्री सेल्सियस ताप रहता है। और एक प्रभाजक भट्टी, इसमें हम एक प्रभाजक भट्टी भी लेते हैं और इस प्रभाजक भट्टी को इस किण्वन वाले भट्टी से जोड़ दिया जाता है। ये एक भट्टी है और इसे प्रभाजक कक्ष कहा जाता है। और यहाँ हमें 90% एथिल अल्कोहल प्राप्त होता है, 90% एथिल अल्कोहल। तो ये चित्र है और इसमें, इस चित्र में हम ये देखते हैं कि यहाँ पर गैस निकलता है। तो सीरे से जब हम एथिल अल्कोहल प्राप्त करते हैं तो इस विशेष भट्टी का प्रयोग किया जाता है और इस भट्टी में जो प्रक्रिया होती है उसके विभिन्न पद हैं, जिनमें से पहला पद है तनुकरण।
जो सीरा हमको प्राप्त होता है वो बहुत गाढ़ा रहता है, इसलिए उस गाढ़े सीरे में इतना पानी मिलाया जाता है कि जो शक्कर है 8 से 10% तनु हो जाए, क्योंकि तनु जो तनु विलयन है उसी विलयन में किण्वन की प्रक्रिया होती है। जो किण्वन होने के लिए शर्त है कि विलयन को तनु होना चाहिए, तो इसलिए विलयन को हम तनु करते हैं। उसके पश्चात इसमें जो दूसरा स्टेप होता है, यहाँ पर हम अमोनियम सल्फेट मिलाते हैं। दूसरा स्टेप है अमोनियम लवण को मिलाना। तो दूसरी प्रक्रिया में हम ये देखते हैं कि इस विलयन में हम अमोनियम लवण को मिलाते हैं। कभी कभी अमोनियम फास्फेट लेते हैं और कभी अमोनियम सल्फेट भी ले सकते हैं। तो जो दूसरा स्टेप तनुकरण के बाद अमोनियम लवण को मिलाना, और अमोनियम लवण मिलाने से जो इष्ट है उसको भोज्य पदार्थ प्राप्त होता है। इसके पश्चात तीसरी प्रक्रिया देखते हैं, H2SO4 को मिलाना। जब हम जो सीरा है उसमें H2SO4 मिला देते हैं तो विलयन में जो ईस्ट होता है उसकी संख्या में वृद्धि होती है। ईस्ट को ग्रोथ करने के लिए सल्फ्यूरिक एसिड इसमें मिला दिया जाता है और जो बाकी जीवाणु होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं। अब इसके पश्चात चौथी प्रक्रिया इसमें जो होती है वो है ईस्ट मिलाना। किण्वन की प्रक्रिया इस उपकरण में तभी हो सकती है जब इसमें ईस्ट मिलाया जाए। तो 5% ईस्ट इसमें मिलाया जाता है और ईस्ट बहुत तेज़ी से ग्रोथ करता है और 25 से 30 डिग्री सेल्सियस तक इस उपकरण को 2 दिन तक इसे रखा जाता है और इस उपकरण को 2 दिन तक रखने पर इसमें किण्वन की प्रक्रिया होती है। किण्वन की प्रक्रिया जब इसमें होती है तो हम ये देखते हैं कि जो हमारे पास जो सीरा था उस सीरे में जो सुक्रोज था वो सुक्रोज 30% इसमें विलयन में सुक्रोज और 32% ग्लूकोज और फ्रक्टोज।
ये पाया जाता है। तो सबसे पहले जो सुक्रोज है वो इस प्रक्रिया में ग्लूकोज, सुक्रोज जो है ग्लूकोज और फ्रक्टोज में परिवर्तित होता है और जो ग्लूकोज है उसका जब हम जाइमेस एंजाइम की उपस्थिति में अभिक्रिया करवाते हैं तो हम ये देखते हैं कि जो ग्लूकोज है वो एथिल एल्कोहल में परिवर्तित होता है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है। और जो तीसरी प्रक्रिया इसमें होती है उसे कहा जाता है आसवन या डिस्टिलेशन। तो आसवन के लिए भी एक विशेष भट्टी प्रयोग में लाई जाती है जिसको कैफे स्टील कहा जाता है या कैफे भभका कहा जाता है। तो ये कैफे भभका कैसे होता है या कैफे स्टील की संरचना किस तरह से होती है उसे देखेंगे हम। चौथा स्टेप आसवन या डिस्टिलेशन। आप सभी जानते हैं आसवन इतना अधिक गर्म किया जाता है कि गर्म करने के पश्चात जो विलयन है इसमें जो विलयन है वो वाष्प बन जाता है। वाष्प जो है संघनित्र में जाके फिर से द्रव में परिवर्तित हो जाता है। इस अभिक्रिया को हम आसवन कहते हैं। तो आसवन की क्रिया करवाई जाती है कैफे भभके में। तो कैफे भभके की संरचना भी लगभग इसी तरह से होती है, बस थोड़ा सा इसमें अंतर रहता है। इसमें हम दो प्रभाजक लेंगे, इसी तरह से एक और कक्ष होता है इसमें, एक और कक्ष इसमें, और यहाँ पर हम देखते हैं एक नली होती है और इस नली में और इधर एक वायु भेजने के लिए नली होती है और ये प्रभाजी कक्ष होता है। जो पहला कक्ष होता है इसे कहा जाता है विश्लेषक और जो दूसरा कक्ष है इसे कहा जाता है परिशोधक। ये दो कक्ष हैं। इसमें इस कक्ष से गर्म वायु भेजी जाती है और गर्म वायु, और यहाँ पर देखिए एक दूसरी नली लगी होती है, यहाँ से एक दूसरी नली लगी हुई है जो इस तरह से बनी होती है और इसका निकास द्वार यहाँ होता है। तो यहाँ से इसमें हम ये देखते हैं कि जो किण्वन की अभिक्रिया हमने की थी, उस किण्वन की अभिक्रिया में तब तक किण्वन की अभिक्रिया करवाते हैं जब तक कि 10% एथिल एल्कोहल बन जाता है। और जब पूरी तरह से एथिल एल्कोहल बन जाता है तो किण्वन की प्रक्रिया अपने आप समाप्त हो जाती है। ईस्ट में जो किण्वक होते हैं वो मर जाते हैं और जब एथिल एल्कोहल बनने की जो प्रक्रिया है पूरी तरह से समाप्त हो जाती है तो हम आसवन करते हैं, जिसमें इस तरह का उपकरण होता है और इस उपकरण में हम यहाँ से गर्म वायु भेजते हैं और ये जो उपकरण है यहाँ से वाष्प भेजा जाता है। तो जब किण्वन की प्रक्रिया, किण्वित जो एल्कोहल होता है उसको हम कहते हैं वाष्प, यहाँ से वाष्प भेजा जाता है और गर्म वायु से क्रिया करके जो वाष्प है इसके वाष्प जो है यहाँ चले जाते हैं और इस उपकरण को गर्म करते हैं और यहाँ से होता हुआ जो वाष्प एल्कोहल है इस संघनित्र में आता है और ठंडा होने के पश्चात यहाँ 90% एल्कोहल हमें प्राप्त होता है। 90% एल्कोहल प्राप्त होता है। इस तरह की प्रक्रिया में हम ये देखते हैं कि आसवन की जो प्रक्रिया हुई, इस आसवन की प्रक्रिया को एक बार फिर से देखिए। ये यहाँ से गर्म वायु भेजते हैं, विभिन्न कक्षकों से होता हुआ गर्म वायु ऊपर की ओर उठता है और जो वाष्प पाया जाता है उस वाष्प को इस नली के द्वारा इस कक्ष में विश्लेषक कक्ष में भेजा जाता है। ये परिशोधक कक्ष है और विश्लेषक कक्ष में जब वाष्प आता है तो आपस में क्रिया होती है और एल्कोहल जो है वाष्प रूप में इसी भट्टी में गर्म होकर प्रवेश करता है और कुछ एल्कोहल यहाँ पर ठंडे हो जाते हैं और वाष्प के रूप में यहाँ जाता है। संनित्र में ये ठंडा होकर द्रव रूप में 90% एल्कोहल हमको प्राप्त होता है। तो इसमें हम ये देखते हैं कि जो परिशोधित एल्कोहल या स्पिरिट हमको प्राप्त हुआ है उसका हम परिशोधन करते हैं। आसवित जो एल्कोहल प्राप्त हुआ है उसको हम परिशोधित करते हैं। अगला स्टेप है परिशोधन। परिशोधन की प्रक्रिया में प्रभाजी आसवन में हमें तीन प्रकार के प्रभाज प्राप्त होते हैं। ये प्रक्रिया होती है प्रभाजी आसवन, और जो प्रभाजी आसवन की प्रक्रिया होती है इसमें जो तीन प्रकार के प्रभाज प्राप्त होते हैं, जो ऊपर हमें सबसे ऊपर कक्ष में जो प्रभाज हमें प्राप्त होता है, ऊपरी कक्ष में जो प्रभाज प्राप्त होता है उसमें निम्न क्वथनांक वाले रसायन जैसे कि एल्डिहाइड इत्यादि प्राप्त होते हैं। और जो मध्य कक्ष होता है उसमें हमको एल्कोहल प्राप्त होता है और सबसे नीचे उच्च क्वथनांक वाले जो एल्कोहल हैं वो प्राप्त होते हैं, जैसे methyl alcohol, ethyl alcohol, butyl alcohol प्राप्त होते हैं। तो देखिएगा ये जो सीरे के द्वारा हमने एथिल अल्कोहल प्राप्त किया, इसमें किस तरह से अभिक्रिया होती है उसे हम समीकरण के द्वारा देखते हैं। समीकरण देखते हैं। सबसे पहले सुक्रोज, सुक्रोज का सूत्र क्या है? C12H22O11। ये सुक्रोज है, पानी से क्रिया करता है और पानी से क्रिया करके ये ग्लूकोज और फ्रक्टोज में टूटता है और इन्वर्टेस एंजाइम की उपस्थिति में अभिक्रिया होती है। इन्वर्टेस एंजाइम जो ईस्ट में पाया जाता है, ये है ग्लूकोज और ये है फ्रक्टोज। और ये जो ग्लूकोज और फ्रक्टोज हैं इनकी फिर से अभिक्रिया होती है। मैं थोड़ा सा ध्यान चाहूंगी आप लोग का, ये ग्लूकोज C6H12O6 glucose का भी सूत्र है, फ्रक्टोज का। तो आप कहेंगे कि आप कैसे पहचानेंगे कि ये ग्लूकोज है और ये फ्रक्टोज है? तो देखिए इसमें क्रियात्मक समूह का अंतर होता है इस अभिक्रिया में, अर्थात ग्लूकोज में एल्डिहाइड क्रियात्मक समूह होता है। ये ग्लूकोज की संरचना है जिसमें एल्डिहाइड प्राप्त होता है। फ्रक्टोज की संरचना इस तरह से होती है ये। तो इसमें हम ये देखते हैं कि इसके बाद ये ग्लूकोज है और ये है फ्रक्टोज। इसमें कीटोनिक ग्रुप पाया जा रहा है और इसमें एल्डिहाइड ग्रुप पाया जा रहा है। अब हम ग्लूकोज लेते हैं फिर से और जाइमेस एंजाइम की उपस्थिति में क्रिया करवाते हैं। जाइमेस एंजाइम की उपस्थिति में क्रिया होती है इसमें, तो हमें दो अणु एथिल एल्कोहल का प्राप्त होता है और साथ में कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी इसमें निकलती है।
अब हम स्टार्च के द्वारा एथिल अल्कोहल बनाना देखेंगे। स्टार्च के द्वारा एथिल अल्कोहल का जब संश्लेषण होगा तो इसके कई पद हैं, देखिएगा। सबसे पहले हम मैश बनाएंगे, उसके पश्चात माल्ट बनाएंगे। सबसे पहले हमने मैश बनाया, फिर हम माल्ट बनाएंगे, उसके पश्चात बने हुए माल्ट का हम जल अपघटन करेंगे। जल अपघटन के पश्चात हम एल्कोहली किण्वन की क्रिया करेंगे और एल्कोहली किण्वन के पश्चात जो पांचवी प्रक्रिया इसमें होगी आसवन की, और छठवीं प्रक्रिया होगी परिशोधन की। तो इस तरह से 6 स्टेप में हमें देखते हैं कि स्टार्च से एथिल अल्कोहल का हम संश्लेषण करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं ये बताऊं कि स्टार्च हम किससे किससे प्राप्त करेंगे। आलू है तो आलू के टुकड़ों को हम बारीक पीस लेंगे, उससे भी हम स्टार्च प्राप्त करते हैं। और इसी तरह से जो चावल है, माड़ है, जौ है, इनसे हम स्टार्च प्राप्त करते हैं। पिछले पीरियड में मैंने बताया था कि हमारे छत्तीसगढ़ में जो दक्षिण बस्तर क्षेत्र है वहाँ लांदा बनाया जाता है और लांदा चावल के आटे से बनाया जाता है। चावल को पीसा जाता है और उसमें किण्वन की प्रक्रिया की जाती है और लांदा बनता है, जिसको पेय पदार्थ के रूप में वहाँ के जो ग्रामीण हैं उपयोग करते हैं और उनका भोजन भी हो जाता है और उनको एल्कोहल के रूप में ये पेय पदार्थ भी प्राप्त होता है। इसी तरह से सरगुजा क्षेत्र में हड़िया बनाते हैं, उसमें भी वो चावल का किण्वन करते हैं। तो हम देखते हैं यहाँ किण्वन की प्रक्रिया में हम सबसे पहले मैश बनाते हैं।
आलू के टुकड़ों को सबसे पहले हम बारीक पीस लेते हैं और बारीक पीसने पर जो लुगदी हमको प्राप्त होता है, लेई के समान संरचना, जिसको हम मैश कहते हैं। और आलू को इस तरह से मैश बनाने के पश्चात उसे हम किण्वन के लिए रख देते हैं 2 से 3 दिन तक। इसी तरह से जौ से भी माल्ट बनाते हैं। सबसे पहले जौ को 15 से 20 डिग्री सेल्सियस तक अंकुरित होने देते हैं और अंकुरण होने की जो प्रक्रिया होती है उसमें जब ये जौ के दाने अंकुरित हो जाते हैं तो उसे बारीक पीसा जाता है और बारीक पीसने पर जो हमको पेस्ट प्राप्त होता है उसे हम माल्ट कहते हैं। और इस तरह से माल्ट बनने के पश्चात उसका जल अपघटन करते हैं। उस लुगदी में इतना पानी मिलाते हैं कि उसका विलयन बहुत तनु हो जाए और उसमें किण्वन की प्रक्रिया हो। इस तरह से हम चौथे स्टेप में आते हैं, एल्कोहलिक किण्वन। जब हम अन्न का किण्वन करते हैं, अन्न का किण्वन करते हैं और एल्कोहल प्राप्त करते हैं तो उसे हम एल्कोहलिक किण्वन कहते हैं। क्योंकि इस प्रक्रिया में हम स्टार्च से, आलू के टुकड़े से या अन्न से हम किण्वन की प्रक्रिया करवा रहे हैं, इसलिए एल्कोहली किण्वन होगा ये। उसके पश्चात आसवन करवाते हैं, जैसे कि इसके पहले हमने सीरे का आसवन देखा, इसमें भी उसी तरह से आसवन की क्रिया होगी। इसमें जो प्रभाजी भट्टी होंगे, परिशोधक भट्टी और एक विश्लेषक भट्टी, उसमें से जब ये जो गर्म एल्कोहल है उसको गुजारा जाता है और विभिन्न प्रक्रियाओं के पश्चात जब परिशोधन किया जाता है तो परिशोधन की प्रक्रिया के पश्चात हमें 90% एथिल एल्कोहल प्राप्त होता है। तो हम ये देखते हैं कि जो एथिल एल्कोहल हमको 90% प्राप्त हुआ, उसका फिर से विभिन्न प्रभाजों में भेजकर हम प्रभाजी आसवन के द्वारा 100% परिशोधित एल्कोहल प्राप्त करते हैं। तो हम कुछ छोटे छोटे शब्द हैं, जैसे परिशोधित एल्कोहल किसे कहें, हमने ये देख लिया। फिर से एक बार देखिएगा, ये 6 प्रक्रियाएं हैं, ये 6 स्टेप हैं, 6 पद हैं, इनके द्वारा हम स्टार्च से एथिल एल्कोहल प्राप्त करते हैं। सबसे पहले आलू के टुकड़ों को पीस कर हम मैश बनाते हैं। इसी तरह से जौ है तो जौ के जौ को अंकुरित करके उसका हम पेस्ट बनाते हैं जिसे हम माल्ट कहते हैं। और माल्ट या मैश का हम जल अपघटन करते हैं, पानी मिला के इतना तनु कर देते हैं क्योंकि तनु विलयन में ही हम ये देखते हैं कि किण्वन की प्रक्रिया होती है। उसके पश्चात चूँकि ये अन्न से हम एल्कोहल बना रहे हैं इसलिए ये एल्कोहली किण्वन है और इसका आसवन किया जाता है। आसवन के पश्चात परिशोधन करने पर 90% एल्कोहल हमें प्राप्त होता है और 90% जो एल्कोहल हमें प्राप्त होता है उसमें जल की मात्रा होती है। उस जल की मात्रा को दूर करने के लिए ये 90% हमको प्राप्त हुआ था। इसमें हम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड मिला देते हैं। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड मिलाने पर इसमें जो नमी रहता है उसको ये जो चूने का पानी है सोख लेता है। तब भी हम देखते हैं कि इसमें 2% पानी बचा ही रहता है। तो इसे दूर करने के लिए इसमें हम देखते हैं कि कॉपर सल्फेट मिलाते हैं। कॉपर सल्फेट मिलाते हैं। कॉपर सल्फेट मिलाने पर जो एथिल एल्कोहल में नमी रहती है पूरी तरह से सोख ली जाती है और हमको 100% एल्कोहल प्राप्त होता है शुद्ध, जिसे हम परिशोधित एल्कोहल कहते हैं। इसी तरह से मैंने बताया था आप लोगों को मेथिलित स्पिरिट, मेथिलित स्पिरिट इसको कहा जाता है, जिसमें जो एल्कोहल है उसको हम विकृत कर देते हैं। एल्कोहल में हम मेथिल एल्कोहल मिला देते हैं, थिनर मिला देते हैं, नेप्था मिला देते हैं, पिरिडीन मिला देते हैं, जिससे कि वो पीने योग्य ना रहे। क्योंकि आप लोगों को मैंने बताया कि इस एल्कोहल को मेथिलित स्पिरिट को यदि व्यक्ति ज़्यादा मात्रा में पी ले तो या तो वो पागल हो जाएगा या अंधा हो जाएगा या उसकी मृत्यु भी हो सकती है। तो इसको विकृत कर दिया जाता है एल्कोहल को, जिसको हम मेथिलित स्पिरिट कहते हैं। और एक शब्द मैंने और बताया था, पावर एल्कोहल। तो जो पेट्रोल होता है, पेट्रोल में हम 80% पेट्रोल में बेंजीन और एल्कोहल मिला दें, ये दोनों का प्रतिशत 20 रहेगा। 80% पेट्रोल में बेंजीन और एल्कोहल मिला देते हैं तो जो हमें सॉल्यूशन प्राप्त होता है उसको पावर एल्कोहल कहा जाता है और इस पावर एल्कोहल का उपयोग ईंधन के रूप में किया जाता है। और इसी तरह से हम देखते हैं कि एंटी फ्रीज के रूप में भी एल्कोहल का प्रयोग होता है। ऐसे क्षेत्र जहाँ पर कि बहुत बर्फीले क्षेत्र होते हैं वहाँ पर भी हम कार चलाते हैं और कारों में सामने जो रेडिएटर में पानी रहता है वो ठंड के कारण जम सकता है, तो उसमें हम पावर एल्कोहल का प्रयोग करते हैं जिससे कि एंटी फ्रीज का ये काम करता है और गाड़ियां जो हैं वहाँ आसानी से चलती हैं और रेडिएटर में जो पानी रहता है वो बर्फ़ में परिवर्तित नहीं होता और कार बहुत अच्छे ढंग से चलता है। इसी तरह से हम देखते हैं एथिल एल्कोहल के भौतिक गुण देखेंगे। अब एथिल एल्कोहल का भौतिक गुण, तो सबसे पहले हम क्वथनांक देखते हैं। भौतिक गुण में 78.3 डिग्री सेंटीग्रेड इसका क्वथनांक होता है। और इसी तरह से इसका फ्रीजिंग पॉइंट देखते हैं हम, हिमांक। इसका हिमांक होता है ऋण 118 डिग्री सेल्सियस और इसका घनत्व होता है 0.78। और जब हम एल्कोहल में पानी मिला देते हैं तो उसका घनत्व कम हो जाता है। ये पानी में विलय होता है और इसकी जो गंध होती है ये बहुत सुगंधित होता है, मीठी मीठी खुशबू होती है इसकी, ये मीठा होता है और इसको पीने से जलन पैदा होती है। और इसको यदि कोई अधिक मात्रा में पी ले तो ये नुकसान पहुंचाता है, क्योंकि इसका हमारे शरीर में पाचन नहीं होता और ये सीधा खून में दौड़ने लगता है और जो मनुष्य होते हैं या जो इसका सेवन करते हैं उनकी मानसिकता विकृत हो सकती है। तो हम ये भौतिक गुण देखें और रासायनिक गुणों में वो सारी अभिक्रियाएं जो हमने मोनोहाइड्रिक एल्कोहल में देखी, ये रासायनिक गुण देते हैं ये। अब हम देखते हैं कि जो मेथिल एल्कोहल है और एथिल एल्कोहल है, दोनों में हम अंतर करना चाहें तो कैसे अंतर करेंगे।
अंतर में सबसे पहला अंतर तो हम ये देखते हैं कि एथिल अल्कोहल हैलोफॉर्म अभिक्रिया अर्थात आयोडोफॉर्म अभिक्रिया देता है, जबकि मेथिल अल्कोहल आयोडोफॉर्म अभिक्रिया नहीं देता। और ये जो है आयोडोफॉर्म अभिक्रिया नहीं देता है। ये मुख्य अंतर है इसमें। इसी तरह से जब हम एथिल अल्कोहल को एथिल एसीटेट के साथ कर्म करते हैं तो एस्टर प्राप्त होता है। ये एथिल अल्कोहल को जब हम एस्टर देता है, मीठा गंध आता है जिसमें, और वो अभिक्रिया इसमें नहीं होती है, एस्टर नहीं देता ये। तो ये दो अभिक्रियाएं हैं जिसमें आयोडोफॉर्म अभिक्रिया, जिसमें एल्कोहल में हम KOH और आयोडीन मिलाते हैं, पीले रंग का क्रिस्टल हमको प्राप्त होता है, जिसे आयोडोफॉर्म अभिक्रिया कहते हैं, ये नहीं देता। इसी तरह से इसमें एस्टर बनता है, इसमें एस्टर नहीं बनता। इन दो प्रक्रियाओं के द्वारा हम इनमें विभेद करते हैं। इस तरह से ये अध्याय आपका समाप्त हुआ। हम अगले अध्याय में फिनॉल के बारे में पढ़ेंगे। धन्यवाद।